नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, अगर आपके बच्चे भी स्कूल जाते हैं तो ये वीडियो बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि दोस्तों बता दें कि इसमें गवर्नमेंट ने स्कूली बच्चों को लेकर एक नया नियम पास करा दिया है और ये नया नियम सीधे-सीधे तमाम बच्चों पर लागू होगा और अगर आप भी इसमें लापरवाही करते हैं तो आप भी जेल में जा सकते हैं और आपके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, इसलिए बहुत ध्यान से सुनना। बता दें, हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की उत्तर प्रदेश सचिव सुनीता शर्मा ने नई शिक्षा नीति 2020 के आधार पर प्रत्येक राज्य के शिक्षा सचिवों को अंतिम स्कूल नीति 2020 भेजी है। इस नीति को देश के हर स्कूल में लागू किया जाना अनिवार्य होगा। पॉलिसी में एक बच्चे के वजन के मानक को भी निर्धारित किया जाएगा। इसके अलावा यह घोषणा की गई है कि पहली कक्षा से बारहवीं कक्षा तक हर बच्चा बिना बैग के 10 दिनों के लिए स्कूल जाएगा। प्रत्येक राज्य को शिक्षा मंत्री को जवाब भी देना होगा। इसके साथ ही बता दें कि इस कानून में यह कहा गया है कि बच्चे का जो दोस्तों टोटल वजन होगा और बच्चे के कंधे पर जो बैग होगा उस बैग का वजन बच्चे के वजन से 10% ही होना चाहिए। अगर बैग का वजन 1% भी ज़्यादा हुआ तो बता दें कि सीधे कार्रवाई होगी स्कूल वालों के खिलाफ और पेरेंट्स के खिलाफ। इसके साथ ही इस नई शिक्षा नीति में यह भी कहा गया है कि तमाम स्कूल वालों को एक खास तरह की इलेक्ट्रॉनिक मशीन रखनी होगी जिससे कि बच्चे के बैग का वजन तोला जा सके और ये मशीन हर स्कूल में होना अनिवार्य है। अगर स्कूल में नहीं होगा तो उसके खिलाफ तुरंत कार्रवाई हो सकती है। इसके साथ ही ये कहा गया है कि प्राइमरी के बच्चों, जी हाँ, जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं, छोटी क्लास में पढ़ते हैं, उनको किसी भी तरह से बैग रखने के लिए प्रतिरोधित नहीं किया जा सकता। उनको किसी भी तरह से ये नहीं कहा जा सकता कि तुम्हें बैग रखना पूरी तरह से अनिवार्य है। अगर स्कूल वाले ऐसा करते हैं तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। गवर्नमेंट चाहती है कि बच्चों का अच्छे से ग्रोथ हो और साथ ही हर एक बच्चा अच्छे से फल फूल सके और किसी को कोई परेशानी ना हो, इस वजह से ये नया कानून लाया गया है। तो यही था इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।